भारत और रूस का joint defence venture BrahMos aerospace hypersonic missile बनाने में सक्षम है। भारत पाँच से छह साल में पहली हाइपरसोनिक ब्रह्मोस मिसाइल बनाने में सफल हो जाएगा। ये जानकारी 13 जून 2022 को ब्रह्मोस एरोस्पेस ने दी है। पाँच से छह साल के अंदर हम पहले हाइपरसोनिक ब्रह्मोस मिसाइल बना देंगे। ब्रह्मोस मिसाइल दुनिया की सबसे ताकतवर और रफ्तार में चलने वाली क्रूज मिसाइल है। ब्रह्मोस दुनिया का सबसे तेज, बेस्ट और सबसे सटीक घातक हथियार है। आइए जानते हैं कि ब्रह्मोस हाइपरसोनिक मिसाइल की खासियत क्या होगी। रूस और भारत मिलकर ब्रह्मोस दो हाइपरसोनिक मिसाइल बना रहे हैं। इसमें वही स्क्रैमजेट इंजन लगाया जाएगा, जो इसे शानदार गति और ग्लाइड करने की क्षमता प्रदान करेगा। इस मिसाइल की रेंज 600 किलोमीटर होगी, जिसे बढ़ाकर 1000 किलोमीटर किया जा सकता है, लेकिन इसकी गति बहुत ज़्यादा होगी। यह मैक आठ यानी 9800 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दुश्मन पर धावा बोलेगी। ब्रह्मोस दो hypersonic missile anti ship, land attack, सतह से सतह पर मार करने वाली हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल होगी। इसे युद्धपोत, पनडुब्बी, फाइटर जेट या जमीन पर मौजूद मोबाइल लॉन्चर से दागा जा सकेगा। इसका फायदा ये होगा कि चीन या पाकिस्तान के टारगेट्स को खत्म करने में इसे सेकंड्स भी नहीं लगेंगे। इसकी गति इतनी ज़्यादा होगी कि रडार पकड़ भी नहीं पाएंगे। ब्रह्मोस दो हाइपरसोनिक मिसाइल बीजिंग की हवाई सुरक्षा को भेदते हुए ऐसे निकलेगा जैसे मक्खन के बीच से छुरी निकल जाती है। ये हवा में अपनी दिशा बदल सकती है, टारगेट का पीछा करके उसे खत्म कर सकेगी। इसके लिए missile technology control regime MTCR तकनीक को अपग्रेड किया जा रहा है, ताकि ब्रह्मोस दो हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल को नियंत्रित किया जा सके। आम भाषा में हाइपरसोनिक हथियार का मतलब होता है ध्वनि की गति से पाँच गुना ज़्यादा स्पीड में चलने वाला हथियार, यानी जो हथियार हवा में 6115 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से उड़ सके, उसे हम हाइपरसोनिक हथियार कहेंगे। अगर यह हथियार समुद्र से कुछ ऊपर 1220 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ता है, तो इस पर हमला करना मुश्किल हो जाएगा। हाइपरसोनिक हथियार की खासियत होती है कि यह कम ऊंचाई पर भी उड़ सकता है, आसानी से टारगेट का पीछा कर सकता है, भले ही टारगेट भाग रहा हो, यानी यह पीछा करके अपने निशाने को ध्वस्त कर देता है। भारत हाइपरसोनिक ग्लाइडर हथियार बना रहा है, उसका परीक्षण भी कर चुका है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने मानव रहित स्क्रैमजेट का हाइपरसोनिक स्पीड फ्लाइट का सफल परीक्षण साल 2020 में किया था। इसे HSTDV hypersonic technology demonstrator vehicle कहते हैं।
हाइपरसोनिक स्पीड फ्लाइट के लिए मानव रहित स्क्रैमजेट प्रदर्शन विमान है। जो विमान 6126 से 12251 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़े, उसे हाइपरसोनिक विमान कहते हैं। भारत के H S T D V H S T D V का परीक्षण 20 सेकंड से भी कम समय का था। हालांकि फिलहाल इसकी गति करीब 7500 किलोमीटर प्रति घंटा थी, लेकिन भविष्य में इसे घटाया या बढ़ाया जा सकता है। इस यान से यात्रा तो की ही जा सकती है, साथ ही दुश्मन पर पलक झपकते ही बम गिराए जा सकते हैं, या फिर इस यान को ही बम के रूप में गिराया जा सकता है। भारत का ये पहला हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल होगा। फिलहाल ये कॉन्सेप्ट के स्तर पर है। उम्मीद जताई जा रही है कि यह मैक पाँच यानी करीब 4000 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ेगा। भारत सरकार के साथ एक निजी कंपनी मिलकर इस प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। इसका आधिकारिक नाम एच जी वी दो सौ दो एफ रखा गया है।